सर्दियों में वेटामिन सी की कमी को दूर करने और सर्दी खांसी से निजात पाने के लिए खाएं ये छे फल दोस्तों सर्दियां अपने साथ कई बिमारियों को लेकर आती है सबसे आम है सर्दी और खांसी सर्दियों में बॉडी का टेंप्रेचर बिगड जाता है सर्दी खासी, गला दर्द, सिर्दर्द जैसी समस्याओं को हेल्दी डाइट लेकर दूर किया जा सकता है यहां हम ऐसे छेफ विंटर फ्रूट्स के बारे में बताएंगे जिने इस सीजन में आप डाइट में जरूर शामिल करें इन फलों के बारे में जानने से पहले आप सब का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल फ्रूट बास्केट में जहां हम आप से शेयर करते हैं फलों के बारे में सब कुछ जानिए इनके फायदे इनके नुकसान साथी साथ सही तरीके और सही समय पर खाने के फायदों के बारे में दोस्तों सर्दियों में कुछ ऐसे फल होते हैं जो हमें गर्म रखने में मदद कर सकते हैं इस वीडियो में हम ऐसे कुछ फलों के बारे में बात करेंगे, जो आपको सर्दी से बचाने में मदद कर सकते हैं, सर्दी का मौसम दस्तक देने लगा है, और यह वो दौर होता है जब सेहत के प्रती अतिरित सतरकता बरतना जरूरी होता है, ठंड में खान पान का भी बड़ा महत्व है, सही समय पर सही चीजें खाई जाएं तो सेहत को फाइदा होता है, इस मौसम में आने वाले फलों को खाने से आप अपने शरीर में खून की कमी, बालों का जड़ना, हड्डियों को मजबूत करना, तवचा की देखबाल और भी कई परेशानियों में आपको मदद कर सकती है, तो आइए जानते हैं इन फलों के पारे में, जो सर्धियों में आपको कई तरह की समस्याओं से बचाने में मदद करेंगे, सबसे पहले बात करते हैं संतरा की, दोस्तों सर्दियों में संत्रे खाने से शरीर गर्म रहता है संत्रे के सेवन से सर्दी खासी में भी मदद मिल सकती है संत्रा फाइबर का स्रोथ है और साथ ही इसमें विटामिन भी बरपूर मात्रा में होता है आगे बात करते हैं अमरूद की अमरूद को कई बिमारियों में डाइट में शामिल करने की सला दी जाती है यह डाइबटीज मरीजों को बहुत फाइदा पहुँचाता है बलड शूगर के साथ ही कॉलिस्टरॉल को कंट्रोल करने में भी मददगार साबित होता है साथ ही साथ सर्दियों में ऐसी परेशानी होना आम बात है पर अमरूद के सेवन से आप इससे बच सकते हैं इसके बाद बात करते हैं पपीता की दोस्तों शरीर को अंदर से वाम रखने में सर्दियों में पपीते का सेवन करना चाहिए यह ठंडे तापबान से निपटने का एक प्राकृतिक और पौश्टिक तरीका है पपीता सर्दि खांसी से रहा देनाने में भी मददकार हो सकता है आगे बात करते हैं स्ट्रॉबेरी की स्ट्रॉबेरी इम्म्यूनिटी बढ़ाने के लिए सबसे आदर्श फलों में से एक है स्ट्रॉबेरी सर्दियों की अधिकांच बिमारियों से लड़ने में भी मदद कर सकता है यह बाडी को गर्म रखने में तो मदद करता ही है साथ ही इसमें मौझूद एंटी आक्सिडेंट्स स्किन के लिए भी फायदेमंद हो सकते हैं अब बात करते हैं चीकू की दोस्तों ज्यादा तर लोगों को चीकू पसंद होता है चीकू में कई स्वास्तिलाब है इसमें कई तरह के वाइटामिन मौझूद होते है चीकू शेरीर को एनरजेटिक बनाए रखने के साथ ही आखों के लिए भी फायदेमंद होता है साथ ही यह सरदियों के लिए बिमारियों से लड़ने के लिए एक महत्वपून फल है इसलिए मौसम के अनुसार चीकू को अपनी डाएट में जरूर शामिल करें आखिर में बात करते हैं अनानास की दोस्तों आजकल सबकी अपनी-पनी अलग पसंद है कुछ लोगों को अमुरूद पसंद नहीं है तो किसी को संतरा पसंद नहीं होता है ऐसे में अननास एक विकल्प के तौर पर भी काम करता है यह एंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपटी से भरपूर होता है जो एलर्जी, राइनाइट्स और कई बिमारियों को रोकने में मदद करता है इसलिए आप अननास को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं तो दोस्तों यह थे वो छे फल जो आप सर्दियों में सेवन कर सकते हैं इसके अलावा अगर आपके पास भी कोई फलों से जोड़ी जानकारी है तो हमारे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें आपके सुझाव हमारी लिए बहुमूले है तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही हम आशा करते हैं वीडियो आपके लिए लाबकारी हो और आप इसे लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें चैनल फ्रूट बास्केट तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन शुब रहे